आज के इस वीडियो में बात करूंगा Jharkhand BSc nursing entrance exam 2023 का फॉर्म डेट, मतलब फॉर्म कब तक आएगी, इसका एग्ज़ाम कब होगी और इसकी सिलेबस क्या होती है, पूरी जानकारी मिलेगी। और एक बात मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि इसकी तैयारी आप आज से ही शुरू कर दो, नहीं तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपटीशन रहता है और सीट बहुत ही कम रहती है। तो पूरी विस्तार में जानकारी दूंगा और तैयारी कैसे करना वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले इस फॉर्म को भर कौन सकता है, तो जो अभी इस साल ट्वेल्थ में है, जो अभी पास किए नहीं है वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, और जो पास कर चुके हैं, जो पास हो चुके पिछला साल, वो भी इस फॉर्म को भर सकते हो। आपको कोई दिक्कत नहीं है, 2023 तक आपको पास हो जाना चाहिए, ठीक है। आपका सिलेबस होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, जो आपका ट्वेल्थ है ना, ट्वेल्थ का आपका सब्जेक्ट होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तभी इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि बायोलॉजी कंपलसरी होती है, ओके। उसके बाद इस फॉर्म को भरने के लिए आपका जो मिनिमम एज होना चाहिए वो आपका होना चाहिए सेवनटीन ईयर। अगर आपका सेवनटीन ईयर से कम है तो फिर आपको भरने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि सत्रह साल आपका मिनिमम एज होना चाहिए और इंटर पास करते करते इतना हो ही जाता है, ओके। इस फॉर्म को भरने का जो फी लगता है वो जनरल मतलब यूआर और ओबीसी के लिए वो लगता है नाइन हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। और जो एसटी है और एससी कैंडिडेट है उनके लिए ये कितना लगता है, फोर फिफ्टी रुपीज़। ये फॉर्म फ़ी है। ये फॉर्म फ़ी दे के आप इस फॉर्म को भर सकते हो। जैसे आप इस फॉर्म को भरोगे आपका एडमिट कार्ड रिलीज होगा एक एग्जाम के लिए जिसका नाम है एंट्रेंस एग्जाम। उस एंट्रेंस एग्जाम में आप एग्जाम देने जाओगे तो आपको वन फिफ्टी क्वेश्चंस जो है वो दिए जाएंगे, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन दिए जाएंगे। उसमें फिजिक्स के फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, केमिस्ट्री के फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे और बायो के फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल वन फिफ्टी क्वेश्चंस का एग्जाम होगा। एग्जाम का जो पैटर्न होता है वो होता है हिंदी और इंग्लिश, ठीक है। तो आप दोनों ही लैंग्वेज में पेपर देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, हिंदी इंग्लिश दोनों ही में आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको रिम्स में अगर आपको एडमिशन चाहिए रिम्स रांची में, तो आपको इस साल कितना लाना पड़ेगा, तो आपका टारगेट होना चाहिए सेवेंटी प्लस, ठीक है। सेवेंटी प्लस मार्क्स लाना पड़ेगा, क्योंकि मिनिमम इतना, इससे ज़्यादा जितना होगा उतना ही आप श्योर हो जाओगे कि आपको रिम्स में मिलेगा, ठीक है, क्योंकि इसी के लिए सबसे ज़्यादा फाइट होती है। तो 150 मार्क्स में से 70 लाना अगर आप सही से पढ़ोगे तो आसानी से आ जाएगा, लेकिन इतना भी आसान नहीं है, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम होती है वो नेगेटिव मार्क्स वाली होती है और बहुत ही हार्ड एग्ज़ाम होती है, तो 70 भी स्टूडेंट्स का नहीं आता। तो अगर आप आज से ही पढ़ाई शुरू कर देते हो तो 70 आ जाएगा, ठीक है। अब तो इस साल ये फॉर्म कब निकलेगी, तो ये फॉर्म जो निकलेगी आपका अगस्त में निकल जाएगी, ठीक है, अगस्त में निकलेगी। और उसके बाद अगर आप सोच रहे हो फॉर्म निकलने के बाद पढ़ाई शुरू करें तो आप गलत सोच रहे हो, क्योंकि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। क्योंकि अगस्त में ये फॉर्म निकलती तो है, लेकिन जैसे ही फॉर्म निकलेगी उसके 20 दिन में आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा, ठीक है, 20 दिन में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। ये भी मैं मैक्सिमम टाइम बता रहा हूँ, 20 दिन भी नहीं मिलता है, कभी कभी टू वीक्स में भी एग्जाम ले लिया जाता है, 15 दिन में भी लिया जाता है, ठीक है। तो एग्ज़ाम जो आपका होगा आप वो मान के चलो सितंबर के फर्स्ट वीक में हो जाएगा, ठीक है, सितंबर के फर्स्ट वीक में होगा और अगस्त के लास्ट वीक तक ये आपका फॉर्म आ जाएगी, ठीक है। तो अभी से अगर आप देखोगे तो प्रॉपर आपको टाइम मिलेगी तैयारी करने के लिए, क्योंकि इसमें आपको 11th भी पढ़ना पड़ेगा और ट्वेल्थ का जितना सिलेबस वो पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम जो होता है 11th और ट्वेल्थ दोनों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सिलेबस बहुत ज़्यादा होता है, तो इतना टाइम बहुत ही कम है। तो मैं आपको बता दूं कि तैयारी कैसे करनी है कि क्लासेस हमारे ऐप में स्टार्ट हो चुकी है, आप सभी लोग ज्वाइन हो जाओ। ऐप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। इसमें आपको दो क्लासेस मिलेगी। पहला आपका जो होगा वो क्लासेस होगी Jharkhand Bsc nursing का पूरा Chapterwise Class होगी, जिसमें सभी विषयों की तैयारी कराई जाएगी। Recorded classes, live classes, chapter wise notes मिलेंगे, डाउट सेशन होगा, प्रैक्टिस सेट होगा, वीकली टेस्ट होगा और रिवीजन जो होगा वो Previous Year Questions के बेसिस पे होगा, ठीक है। इसका नाम है जीत बैच, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, 100% सिलेक्शन की इसमें गारंटी है, ठीक है। ये आपको पूरी कोर्स आपको चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगी, जो आपका पूरा एग्जाम तक चलेगी, मतलब एक साल की वैलिडिटी के साथ, ठीक है। और इसके साथ आपको एक चीज और मिलेगा, बूस्टर प्लान जो होगा बीएससी नर्सिंग 2023, एएनएम जीएनएम दोनों उसमें इंक्लूड रहेगा। उसमें आपको 7000 Objective Questions मिलेंगे, ठीक है, 7000 Objective Question मिलेंगे, जो आपको बीएससी नर्सिंग में मैक्सिमम क्वेश्चंस आपको इसी Pdf से देखने को मिलेगा। सारा क्वेश्चंस आपका देखना यहीं से उठने वाला है, तो अगर आप इस Pdf को पढ़ लेते तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ये गारंटी है। इसका प्राइस एक सौ उनतीस रुपया सबसे सस्ता है, ये भी आपको ऐप में मिल जाएगा। तो ये दोनों ही आप परचेज करके आज ही से तैयारी स्टार्ट कर दो। जो ये दोनों परचेज करेगा उसका सिलेक्शन गारंटी है रिम्स में। और इसके अलावा अगर आप कोई एक भी लेते हो तो भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक भी लेते हो तो भी आपका काम चली जाएगा, ठीक है। कोई भी अपडेट अगर आपको चाहिए तो इस नंबर पे आप हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके आप जानकारी ले सकते हो, ठीक है। ये हेल्पलाइन नंबर है। और जैसे ही ये फॉर्म आएगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताऊंगा, तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, सभी के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।